नमस्कार, मेरा नाम है आकांक्षा मिश्रा। SanskritiIAS के places in news के एपिसोड 43 में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस सीरीज में हम क्या करते हैं, तो चर्चा में रहने वाले तमाम मुद्दों पर मानचित्र के माध्यम से बात करते हैं। इसी संदर्भ में आपके प्रीलिम्स 2024 की परीक्षा को ध्यान रखते हुए इस सीरीज को थोड़ा सा मॉडिफाई किया गया है और प्रीलिम्स स्पेशल बनाने की कोशिश की गई है। आज हम बात करने वाले हैं वो तमाम टाइगर रिजर्व के बारे में जो चर्चा में इस साल बने हुए हैं, ताकि आपके प्रीलिम्स 2024 के प्रश्न क्या हो, बिल्कुल भी गलत ना हो। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत हुई थी 1973 के समय और 2023 में उसको 50 वर्ष पूरे हो गए हैं। 2022 के अकॉर्डिंग जो टाइगर सेंसस है वो भी रिलीज कर दिया गया 2023 में। तो आपके लिए टाइगर रिजर्व और जो टाइगर रिजर्व न्यूज में रहे हैं वो सभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो ये बिना किसी देरी के शुरू करते हैं और देख लेते हैं। सबसे पहले हम पेपर का ट्रेंड नोटिस करेंगे कि कैसे क्वेश्चन जो है वो प्रोटेक्टेड एरिया यानी संरक्षित क्षेत्र से पूछे जा रहे हैं। अगर आप देखेंगे 2013 का प्रश्न यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। क्या पूछा गया है आपको, नोकरेक जीवमंडल रिजर्व के बारे में दिया गया है और सामने लिखा गया है गारो पहाड़ियां। मतलब अगर आप इस क्वेश्चन को नोटिस करेंगे तो ये जो है भौगोलिक अवस्थिति को ध्यान में रखते हुए फ्रेम किया गया है। वहीं अगर आप चलेंगे 2014 के प्रश्न पत्र की तरफ चले और 2014 के प्रश्न पत्र में एक सवाल पूछा गया था, किससे पूछा गया था, तो दाम्पा टाइगर रिजर्व कहाँ है, मतलब ये आपके स्टेट से रिलेटेड है कि कौन सा प्रोटेक्टेड एरिया कहाँ पर अवस्थित है। इस तरीके के प्रश्न भी फ्रेम किए जाते हैं। वहीं आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे 2015 के UPSC के पेपर में एक प्रश्न पूछा गया है। क्या प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा नेशनल पार्क इसलिए अनूठा है। यहाँ पे प्रश्न, यहाँ पे ये शब्द जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। कौन सा शब्द है, अनूठा है, मतलब कौन सा प्रोटेक्टेड एरिया किस लिए इंपॉर्टेंट है, फेमस है, विशिष्ट है, इसकी बात भी लगातार UPSC करता है। तो आपके लिए भौगोलिक क्षेत्र भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, वो प्रोटेक्टेड एरिया किस राज्य में है वो भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, साथ में वहाँ पे कौन सी प्रजाति महत्वपूर्ण है वो भी आपके परीक्षा के लिहाज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। वहीं आप चलेंगे तो 2017 के प्रश्न पत्र में देखिए, पहले ही लाइन में लिखा गया है हाल ही में। कहने का मतलब ये है कि करंट में जो भी प्रोटेक्टेड एरिया न्यूज़ में है वो भी आपके परीक्षा के लिहाज से क्या हो जाता है, महत्वपूर्ण हो जाता है। आगे चलते हैं, थोड़ा सा एनालिसिस और कर लेते हैं। अगर आप 2017 का प्रश्न पत्र देखें तो आपको दिया गया है पारिस्थितिकी दृष्टिकोण से पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के बीच एक अच्छा संपर्क होने के कारण इसका महत्व अधिक है, कौन सा ऐसा टाइगर रिजर्व है जो दोनों के संपर्क बिंदु पर है, इसलिए वहां पर उसकी उपस्थिति विशेष हो जाती है, ये प्रश्न पूछा गया है। तो ये भी किस पर आधारित है, तो भौगोलिक अवस्थिति से रिलेटेड है। ये सब मैं क्यों दिखा रही हूँ, ये दिखा रही हूँ इसलिए क्योंकि हमें जब भी तैयारी करनी है तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को बेस बना के करना है कि उनका माइंडसेट कैसा है। अगर आप किसी टाइगर रिजर्व की बात करते हैं तो आप क्या करते हैं, कौन सा नया टाइगर रिजर्व ऐड हुआ है उसकी बात उसको अच्छे से देख लेते हैं और साथ में किस राज्य में ऐड हुआ है इतना पढ़ के आप पेपर देने चले जाते हैं। लेकिन माइंडसेट यहाँ तक नहीं हो रुकता है। UPSC का अप्रोच थोड़ा सा बदल गया है। UPSC को दिलचस्पी इस बात पर भी है कि वो किस भौगोलिक क्षेत्र पर अवस्थित है, इस बात पर भी है कि वो न्यूज़ में है या नहीं है, इस बात पर भी है कि वहाँ पे कौन सी आबादी, कौन सी जनजाति, कौन सी प्रजाति निवास करती है, इस पर भी क्या कर रहा है UPSC बोर्ड दिलचस्पी ले रहा है। तो हमें क्या करना है, समग्र विश्लेषण करना है, करते हुए चलना है। वहीं 2020 का प्रश्न देखिए, यहाँ पे पूछा गया है कौन सा संरक्षित क्षेत्र कावेरी बेसिन पे है, मतलब आपको क्या करना है, वहां से कोई नदी गुजरती तो नहीं है, वहां पे कोई पर्वत तो उपस्थित नहीं है, ये भी क्या करना है आपको ध्यान रखना है। वहीं चलते हैं, आप 2020 के पेपर की तरफ देखेंगे तो आपको दिख जाएगा निम्नलिखित में से निम्नलिखित आरक्षित क्षेत्रों में क्रांतिक बाघ आवास यानी क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट के अंतर्गत सबसे बड़ा क्षेत्र किसके पास है। अब आपको यहाँ पे यदि एनवायरनमेंट का ये टर्म ही नहीं पता होगा कि क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट क्या होता है तो आप ये क्वेश्चन अटेम्प्ट ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपको ये भी नहीं पता होगा कि किसके पास जो है क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट सबसे बड़ा है। तो ये भी आपको क्या कर रहा है, एनवायरनमेंट से भी कहीं ना कहीं आपको लिंक करता हुआ आपको नजर आएगा। वहीं आपको यहाँ देखने को मिलेगा 2020 का ही प्रश्न है, किसी एक विशेष प्रजाति के बारे में पूछा गया है। तो इस सीरीज में हम क्या करेंगे, जो टाइगर रिजर्व न्यूज़ में है उसकी तो बात करेंगे, साथ में उसकी उपस्थिति किस भौगोलिक क्षेत्र में है उसकी भी बात करेंगे, किस राज्य में है उसकी भी बात करेंगे, उसके अलावा कौन-कौन से प्रोटेक्टेड क्षेत्र वहाँ पे मौजूद है उसकी भी बात करेंगे, वहाँ से वहाँ पे कौन सी पर्वत श्रृंखला मौजूद है, कौन सी नदी मौजूद है उसकी भी बात क्या करेंगे, विस्तार में करेंगे, साथ में वहाँ की बायोडाइवर्सिटी भी हम देखते हुए चलेंगे। तो आइए देख लेते हैं कि आज हम कौन-कौन से टाइगर रिजर्व पर बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एक टाइगर रिजर्व पर जो कहाँ पर है, तो आपका राजस्थान में एक नया टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। नाम क्या है, तो नाम है धौलपुर करौली जो है वो आपका नया टाइगर रिजर्व है, राजस्थान में घोषित किया गया है। तो इसकी बात करेंगे। साथ में हम यहाँ पे राजस्थान में ही बात करेंगे कुंभलगढ़ जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसकी बात करेंगे, क्यों ये चर्चा में है और ये आगे चल के टाइगर रिजर्व बनाया जाना है, तो इसकी बात करेंगे। फिर हम चलेंगे किसकी तरफ, हम बात करेंगे गोवा में एक टाइगर रिजर्व बनाए जाने की बात की जा रही है। नाम क्या है उसका, तो महादेई नाम है इसका, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और आगे चलकर इसे क्या किया जा रहा है, तो टाइगर रिजर्व बनाने की बात की जा रही है, तो उसकी बात हम विस्तार में करेंगे। आगे चलेंगे और हम बात करेंगे, किसकी बात करेंगे, तो Jim Jim Corbett tiger reserve की भी बात करेंगे और साथ में हम बात करने वाले हैं आज किसकी, तो हम वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व की बात करने वाले हैं। क्यों करने वाले हैं, क्योंकि इसे भी क्या किया गया है, तो आपका टाइगर रिजर्व घोषित कर दिया गया है। देखिए, जब भी आप ये सारी चीज़ें पढ़ें तो आप क्या कीजिए, ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ मूव कीजिए और ऑफिशियल वेबसाइट में जो डेटाज दिए गए हैं उस पर ही भरोसा करना है। तीन चार साइट आप देखकर उन पे भरोसा मत कीजिए, आप सीधे कौन सी साइट खोलना है, जब भी टाइगर रिजर्व की बात करनी है तो आपको नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी जो है इसकी साइट खोलना है और जो भी डेटा देखना है आपको यहाँ से ही देखना है कि कौन सा नंबर का टाइगर रिजर्व है। अगर हम बात करें तो मैं आपको दिखाई देती हूँ आपको कहाँ से पढ़ना है, तो आपको जाना कहाँ पर है, तो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की वेबसाइट है, वहाँ पर जाना है। और अगर अगर आप लिस्ट देखना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको टाइगर रिजर्व के लिस्ट मिल जाएंगे। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, आराम से देख सकते हैं कि कौन से न्यूली एडेड हैं। सारे टाइगर रिजर्व के बारे में आपको अच्छा नोट चाहिए मिल जाएगा। तो अभी जो न्यूली एडेड है उसकी बात हमें विस्तार में करनी है, कौन कौन से न्यूली एडेड है वो देख लीजिए। 54 टाइगर रिजर्व की बात हम सबसे पहले कर लेते हैं कि कौन सा 54 टाइगर रिजर्व है। इस बार अगर हम बात करें 2023 में दो टाइगर रिजर्व आपको यहाँ पे जुड़ते हुए नजर आएंगे। कौन कौन से दो टाइगर रिजर्व हैं, एक है आपको वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व है और दूसरा कौन सा है तो धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व है। फिफ्टी फोर्थ कौन सा है तो वीरांगना दुर्गावती है और फिफ्टी फिफ्थ कौन सा है तो आपका धौलपुर करौली है। वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व कहाँ अवस्थित है तो मध्य प्रदेश में अवस्थित है और धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व की बात करें तो कहाँ अवस्थित है तो राजस्थान में अवस्थित है। ठीक है, ये दोनों की बात भी हम क्या करेंगे आज विस्तार में करेंगे। तो चलते हैं किसकी तरफ, सबसे पहले थोड़ी सी बातें हम यहाँ पे कर लेते हैं। किसकी बात कर रहे थे हम, बात कर रहे थे हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं, तो हम आज कुंभलगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में पढ़ने वाले हैं, हम धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व के बारे में पढ़ने वाले हैं, हम महादेई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में पढ़ने वाले हैं, उसके अलावा हम जिम कॉर्बेट की बात करने वाले हैं। देखिए, प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत क्यों की गई थी ये समझना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब की गई थी, तो शुरुआत की गई थी 1973 में और अब 2023 में क्या हो गया है, इसे 50 वर्ष पूरे हो गए हैं, इसलिए आपके परीक्षा के लिहाज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए, जब आज़ादी के समय बाघों की संख्या बहुत ज़्यादा थी, लेकिन आपको पता होगा कि उस समय राजा महाराजाओं को हंटिंग का बहुत शौक था, तो लगातार जो बाघों की संख्या है, रॉयल टाइगर की संख्या है, वो लगातार घटती जा रही थी। जो आज़ादी के समय जो चालीस हज़ार संख्या थी वो घटकर लगभग 1800 के आसपास आ गई थी। तो ये हमारे लिए बहुत ही चिंता का विषय था। इसलिए इंदिरा गांधी जी के नेतृत्व में क्या हुआ था, 1973 में प्रोजेक्ट क्या घोषित किया गया था, तो प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया गया था। और उस समय पहला जो टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था, जहां से शुरुआत की गई थी इस प्रोजेक्ट की, वो कौन सा था, तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क था, उत्तराखंड में अवस्थित है। और यहीं से क्या की गई थी, तो प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी। हम बढ़े इससे पहले हम थोड़ी सी बातें किसके बारे में जान लें कि टाइगर रिजर्व क्या होता है, अभी न्यूज़ में टाइगर काउंट्स क्या चल रहे हैं, कौन से स्टेट में टाइगर्स बहुत ज़्यादा हैं और कौन से जो टाइगर रिजर्व में वहाँ पे बाघों की संख्या ज़्यादा है, वो हम पहले समझ लेते हैं। अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो भी आपके लिए ये सेक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। यदि आप पीसीएस की तैयारी करते हैं या आरओ एआरओ की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होगा, तो आप अच्छे से देख लीजिए। देखिए, 2018 के समय बाघों की संख्या क्या थी, तो 2967 थी। वहीं अगर 2022 की बात करें तो ये डेटा लॉन्च किया गया था, 2022 में बढ़कर कितनी हो गई है, तो 3682 हो चुकी है। लगातार बाघों की संख्या में वृद्धि देखी जा रही है। वहीं हम बात करें कि किस स्टेट में सबसे ज़्यादा बाघ देखने को मिलेंगे, तो मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा, उसके बाद आपको कर्नाटका में, उसके बाद उत्तराखंड में, उसके बाद महाराष्ट्र में और उसके बाद तमिलनाडु में। क्रोनोलॉजी क्या है आपका, सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में, फिर कर्नाटका में, फिर उत्तराखंड में, फिर महाराष्ट्र में और फिर तमिलनाडु में आपको बाघों की संख्या देखने को मिलेगी। वहीं हम बात करें कि कौन-कौन से टाइगर रिजर्व है जहाँ पे आपको हाईएस्ट पॉपुलेशन देखने को मिलेगा, तो सबसे पहला आता है जिम कॉर्बेट। मैंने क्या कहा कि टाइगर रिजर्व जो प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई थी वो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क से ही हुई थी। इसकी बात हम आज विस्तार में करेंगे। तो जिम कॉर्बेट जो उत्तराखंड में है वहाँ से इस, वहाँ पे सबसे ज़्यादा आपको काउंट देखने को मिलेंगे। उसके बाद बांदीपुर जो कर्नाटक में है, तीसरा नागरहोल जो आपको कर्नाटका में ही है, चौथे की बात करें बांधवगढ़ जो एमपी में है और पांचवे की बात करें तो दुधवा जो यूपी में है। यहाँ पे आपको टाइगर काउंट बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। वहीं हम बात करें कि किसी भी प्रोटेक्टेड एरिया को कब टाइगर रिजर्व घोषित किया जाता है और कैसे किया जाता है उसकी बात करें तो देख लीजिए कौन करता है, तो आप याद रखिएगा नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की सलाह पर वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की धारा कौन सी है, तो 38।
वी के क्या प्रावधानों के अनुसार राज्य सरकार द्वारा क्या किया जाता है, याद रखिएगा, राज्य सरकारों द्वारा टाइगर रिजर्व को क्या किया जाता है, अधिसूचित किया जाता है। कैसे किया जाता है, तो याद रखिएगा, सबसे पहले प्रस्ताव जो है वो किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है, तो राज्यों के द्वारा प्राप्त किया जाता है। उसके बाद वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के अंतर्गत आपको कौन सी सूची, अड़तीसवीं वी के अंतर्गत क्या करती है, तो राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण उसे क्या करती है, सैद्धांतिक रूप से क्या करती है, सैद्धांतिक रूप से क्या करती है, तो अधिसूचना जारी करती है। उसके बाद जो एनटीसी है वो क्या करती है, प्रॉपर चेक करती है, प्रॉपर क्या करती है, दूसरे जैसे ministry of environment forest and climate change से क्या करती है, परमिशन लेती है कि वहाँ पे टाइगर रिजर्व बनाया जाना चाहिए या नहीं बनाया जाना चाहिए, बहुत सारे क्लियरेंसेस लेती है। उसके बाद क्या करती है, तो आपको वापस सिफारिश करती है किसे, राज्य सरकार को, और राज्य सरकार वापस क्या करती है, तो उनके सलाह पर, एनटीसीए के सलाह पर क्या करती है, किसी भी टाइगर रिजर्व को क्या करती है, किसी भी प्रोटेक्टेड एरिया को क्या करती है, टाइगर रिजर्व घोषित करती है। अब यदि टाइगर रिजर्व को क्या करना हो, स्थान बदलना हो या उसमें कोई बदलाव करना हो, या किसी को टाइगर रिजर्व जो बना दिया गया है, नोटिफाई कर दिया गया है, उसे डी नोटिफाई करना हो, तो कौन सी धारा लगती है, तो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की धारा जो है अड़तीस डब्ल्यू एक क्या कहता है, याद रखिएगा, बनता किससे है, तो अड़तीस वी से बनता है। लेकिन अगर उसमें बदलाव करना है या हमें गैर अधिसूचित करना है तो क्या कौन सी धारा काम आती है, तो अड़तीस डब्ल्यू काम आती है। उसका भाग एक क्या कहता है, भाग एक ये कहता है कि एनटीसीए के सिफारिश और राष्ट्रीय वन्य जीवन बोर्ड की मंजूरी के अलावा आपको सीमाओं में कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता। यदि हमें किसकी टाइगर रिजर्व की सीमाओं में क्या करना है, हमें परिवर्तन करना है, तो हमें किससे किससे मंजूरी लेनी है, तो सबसे पहले एनटीसीए से क्या करना है, सिफारिश लेना है, और मंजूरी किससे लेना है, तो राष्ट्रीय वन्य जीवन बोर्ड की मंजूरी के अलावा हम इसमें कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते। वहीं हम बात करें अड़तीस डब्ल्यू टू की, तो यदि सार्वजनिक हित प्रभावित ना हो रहा हो, इस केस के अलावा कोई भी ऐसा केस नहीं होगा जिसके कारण किसी भी टाइगर रिजर्व को डी नोटिफाई किया जाए। और डी नोटिफाई फिर इन दो निकायों के परमिशन से ही किया जाएगा। कौन-कौन से निकाय हैं, तो एक एनटीसीए है और दूसरा कौन सा है, राष्ट्रीय वन जीवन बोर्ड की मंजूरी के अलावा इसे क्या क्या नहीं किया जा सकता है, ना तो डी नोटिफाई किया जा सकता है, ना ही इसमें कोई बदलाव किया जा सकता है। आगे चलते हैं और बात करते हैं आज के पहले टाइगर रिजर्व की, कौन सा है, तो धौलपुर कलो-, करौली टाइगर रिजर्व है। जैसा कि मैंने बताया, इसे क्या कर, घोषित कर दिया गया है, तो टाइगर रिजर्व घोषित कर दिया गया है, और ये आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट बातें हम जान लेते हैं, ये कहाँ अवस्थित है, तो याद रखिएगा आपको दो जिले दिखाई देंगे राजस्थान के। राजस्थान के किस हिस्से में पड़ रहा है, तो ये पूर्वी हिस्से में पड़ रहा है। और आपको दो राज्य कौन-कौन से दिखाई देंगे, एक धौलपुर और दूसरा करौली। इसी के नाम पे धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व इसे घोषित किया गया है। आगे देखते हैं इसका क्षेत्रफल क्या है, तो एक हज़ार अंठावन किलोमीटर में फैला हुआ है। आपके UPSC पर्सपेक्टिव से ये कोई काम नहीं आएगा। कोर एरिया की बात करें तो कोर एरिया कितने में है, तो तीन सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है। वहीं हम बफर जोन की बात करें तो ये 690 किलोमीटर में वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है। अब कोर एरिया क्या होता है, बफर एरिया क्या होता है, ट्रांजिशन जोन क्या होता है, वो समझ लेते हैं। देखिए कोर एरिया उस एरिया को कहा जाता है जहाँ पे ह्यूमन इंटरैक्शन जो है, ह्यूमन ह्यूमन इंटरफेरेंस जो है वो बिल्कुल अलाउड नहीं होता है, जहाँ पे प्रॉपर मॉनिटरिंग की जाती है, उस एरिया को क्या कहा जाता है, कोर एरिया कहा जाता है। अब बफर जोन किसे कहा जाता है, बफर जोन उस क्षेत्र को कहा जाता है प्रोटेक्टेड एरिया के बाहर का वह क्षेत्र जहाँ पे थोड़े ह्यूमन इंटरफेरेंसेस अलाउड हैं, लेकिन परमिशन के साथ। साथ में आपको यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे आप टूरिज्म अलाउड करते हैं और साथ में आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर एजुकेशन और ट्रेनिंग पर्पस के लिए भी हम किसका इस्तेमाल कर सकते हैं, तो बफर जोन का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चीज़ याद रखिएगा कि ह्यूमन इंटरफेरेंस कहाँ से स्टार्ट होता है, कोर एरिया में बिल्कुल नहीं होता है, लेकिन बफर जोन में थोड़ी अमाउंट में, थोड़ी मात्रा में ह्यूमन इंटरफेरेंस होता है। वहीं आपको रिसर्च पर्पस के लिए भी, स्टडी पर्पस के लिए भी इस स्थान का प्रयोग किया जा सकता है, लेकिन लिमिटेड अमाउंट में। वहीं टूरिज्म के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। वहीं हम ट्रांजिशन जोन की बात करें तो ट्रांजिशन जोन जो होता है वो बफर जोन के बाहर का एरिया होता है, जहाँ पे आपको ह्यूमन इंटर, इंटरफेरेंस भी दिखाई देगा, टूरिज्म भी दिखाई देगा, साथ में आपको रिसर्च यहाँ पे होता हुआ दिखाई देगा और ह्यूमन इंटरफेरेंस। अगर हम ह्यूमन इंटरफेरेंस की बात करें तो आपको बढ़ते क्रम में देखें तो कोर एरिया में बिल्कुल नहीं होता, बफर क्षेत्र में थोड़ा होता है और ट्रांजिशन जोन में ज़्यादा होता है। तो आगे चलते हुए बात करते हैं, ये हम बात किए थे बफर जोन कोर एरिया की बात की, कोर एरिया कितने किलोमीटर में फैला हुआ है, तो तीन सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर में फैला है। वहीं बफर जोन जो है इसका बहुत ज़्यादा है, कितना है, तो 690 वर्ग किलोमीटर बफर जोन है। वहीं हम बात करें कि इसे बनाने की ज़रूरत क्या थी, तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा सवाई माधोपुर जिले में एक टाइगर रिजर्व आपको देखने को मिलेगा, जिसका नाम क्या है, रणथंभौर टाइगर रिजर्व है। यहाँ पे क्या हो रहा था, तो टाइगर की संख्या बहुत ज़्यादा हो रही थी और आपसी संघर्ष के कारण क्या हो रहा था, बहुत सारे टाइगर्स की जान जा रही थी। इसलिए इसे क्या करने के लिए, यहाँ का भार कम करने के लिए क्या घोषित किया गया, धौलपुर करौली को क्या घोषित किया गया है, तो टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। तो एक की तो हम बात कर चुके हैं कि धौलपुर करौली जो है वो टाइगर रिजर्व कहाँ पर है, राजस्थान में। इसके अलावा कौन-कौन से टाइगर रिजर्व राजस्थान में, तो एक हमने रणथंभौर देखा है, दूसरा हम देख सकते हैं, तीसरा हम देख सकते हैं सरिस्का आपको देखने को मिलेगा। चौथा की बात करें तो रामगढ़ आपको यहाँ पे टाइगर रिजर्व देखने को मिलेगा और आपको मुकुंदरा हिल्स जो टाइगर रिजर्व देखने को मिलेगा। तो कितने टाइगर रिजर्व आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे? एक, दो, तीन, चार, पाँच टाइगर रिजर्व आपको कहाँ देखने को मिलेंगे? तो राजस्थान में देखने को मिलते हैं। आगे यदि हम बात करें दूसरे टाइगर रिजर्व की तो हम चलेंगे अब किसकी तरफ? तो वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व की तरफ चलेंगे। एनटीसीए ने इसे भी क्या कर दिया है, मंजूरी दे दी है। किसकी बात कर रहे हैं हम? वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व की बात कर रहे हैं। देखिए ये दो कोर, इसके कोर एरिया में आपको दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखने को मिलेंगी। ये जो है वो ऑफिशियल अधिसूचना है, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है और वीरांगना दुर्गावती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो किसके कोर एरिया में है? कोर एरिया वन और कोर एरिया टू में शामिल है। किसके की बात, किसकी बात की जा रही है? तो वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व की बात की जा रही है। कैसे दिखता है वो देख लीजिए। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा दुर्गावती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और यहाँ पे आपको नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दिखाई देगा। यहीं पे बनाया गया है, क्या बनाया गया है? तो दुर्गा वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व बनाया गया है। इसके बारे में और बात थोड़ी सी कर लेते हैं। क्या बातें कर लेते हैं कि ये कौन-कौन से जिलों में विस्तृत है? तो आपको सागर, दमोह और नरसिंहपुर जिलों में इसकी स्थापना की गई है। वहीं ये मध्य प्रदेश का सातवां टाइगर रिजर्व है। इसके अलावा कौन-कौन से टाइगर रिजर्व मौजूद है वो देख लीजिए। पहले नंबर पे आता है पन्ना, दूसरे की बात करें तो संजय, तीसरे की बात करें तो बांधवगढ़, चौथे की बात करें तो कान्हा, पांचवे की बात करें तो सतपुड़ा, छठे की बात करें तो पेंच और सातवां क्या बन गया है तो वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व बन गया है। और हमने बात की थी कि ये टाइगर स्टेट के नाम से भी जाना जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ बाघों की संख्या बहुत ज़्यादा है। अब आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि क्रोनोलॉजी क्या है, कहाँ बाघों की संख्या टॉप फाइव स्टेट कौन से हैं, वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आगे चलते हैं, क्षेत्रफल वापस आपके UPSC के लिहाज से काम का नहीं है, भले ये पूछ सकता है कि कौन सा टाइगर रिजर्व क्रोनोलॉजी आपको दे सकता है कि बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कीजिए किसका क्षेत्रफल ज़्यादा है। तो अगर हम क्षेत्रफल की बात करें तो दो हज़ार तीन सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। जैसा कि मैं बता, मैंने बताया नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और दुर्गावती वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये आपको कोर एरिया में देखने को मिलेंगे। वनस्पति की बात करें तो आपको यहाँ देखने को मिलेगा सागौन, साजा, धौरा, बेर, आंवला आदि देखने को मिलेंगे। वहीं जीव जंतु की बात करें तो बाघ, तेंदुआ, भेड़िया, सियार, भारतीय लोमड़ी जैसे आपको जीव यहाँ पर आदि आपको देखने को मिलेंगे। यदि कोई विशिष्ट प्रजाति यहाँ निवास करते हैं तो वो मैं क्या कर दूंगी, मेंशन कर दूंगी। बाकी ये pdf आपको कहाँ मिल जाएगा तो टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक कहाँ मिल जाएगा तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दिया जाएगा। आगे चलते हुए और बात करते हैं तीसरे तीसरे टाइगर रिजर्व जो बनने वाला है उसकी बात कर लेते हैं। देखिए जो बन चुका है, रिसेंट में बना है, वो भी इंपॉर्टेंट है, और जिसकी अधिसूचना जारी की जाने वाली है वो भी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए आपको गोवा के उच्च न्यायालय ने तीन महीने के भीतर ही महादेई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को क्या किया है, तो टाइगर रिजर्व घोषित करने को कहा है। ये प्रोसेस थोड़ा लंबा चला है। जब गोवा के जो हाई कोर्ट ने, बॉम्बे हाई कोर्ट ने ये फैसला सुनाया था कि टाइगर रिजर्व घोषित किया जाना चाहिए, तो गोवा की सरकार ने इसका विरोध किया था और गोवा की सरकार ने उच्चतम न्यायालय में क्या की थी, अनुशंसा की थी कि आप क्या कीजिए, ये प्रस्ताव को खारिज कर दीजिए। लेकिन उच्चतम न्यायालय का जो निर्णय है वो किसके सपोर्ट में आया, बॉम्बे हाई कोर्ट के सपोर्ट में ही आया। अब बॉम्बे हाई कोर्ट ने क्या कहा है, तीन महीने के भीतर क्या कीजिए आप, महादेई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को क्या कर दीजिए, तो टाइगर रिजर्व घोषित कर दीजिए। ये जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है, क्योंकि यहाँ पे कभी-कभी आग लगने की न्यूज़ भी आती रहती है, या फिर यहाँ से जो लकड़ियों की स्मगलिंग होती है वो भी न्यूज़ में आता रहता है। तो आपके लिए महादेई टाइगर रिजर्व जो बनने वाला है वो भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अभी ये क्या है, तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। और याद रखिएगा अगर ये टाइगर रिजर्व बनता है तो ये क्या होगा, गोवा का पहला टाइगर रिजर्व होगा, इसलिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। थोड़ी सी बातें हम जान लेते हैं। देखिए आपको कहाँ देखने को मिलेगा, आपको गोवा के उत्तर पूर्वी डायरेक्शन में आपको क्या देखने को मिलेगा, महादेई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखने को मिलेगा। कौन से जिले में है, तो उत्तरी गोवा जिले में है। साथ में वालपोई गांव में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ से एक नदी बहती है जिसका नाम क्या है, महादेई नदी है। उसी के नाम पे इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का नाम क्या रखा गया है, महादेई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी रखा गया है। उन्नीस सौ निन्यानवे में इसे क्या घोषित किया गया है, तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी घोषित किया गया है। और यहाँ पे पवित्र उपवनों के लिए ये बहुत ज़्यादा फेमस है, ये आपके लिए क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आगे चलते हैं और बात करते हैं कि यहाँ पे कौन-कौन सी जैव विविधता निवास करती है, वो देख लीजिए। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पे दुर्लभ और स्थानिक ऑर्किड सहित फूल के पौधे एक हज़ार से अधिक देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आपको दिया ही गया था कि ये पवित्र उपवनों के लिए फेमस है और उपवन जो है वहाँ पे आपको एक हज़ार से अधिक जो है वो फूलों की प्रजाति देखने को मिलती है, जिसमें स्पेशल कौन सा है, तो दुर्लभ और स्थानिक ऑर्किड जो है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। वहीं जीव जंतु की बात करें तो भारतीय गौर, बार्किंग हिरण, सांभर हिरण, एशियन पाम सिवेट, जंगली सुअर, भारतीय खरगोश, काले चेहरे वाला लंगूर, तेंदुआ, बाघ, ढोल, जंगली बिल्ली और बोनट मकाक जैसे आपको क्या देखने को मिलेंगे, जीव जंतु देखने को मिलेंगे। वहीं पक्षियों की बात करें तो दो सौ पचपन से अधिक पक्षियों की प्रजाति आपको यहाँ पे देखने मिलती है। आगे चलते हैं और बात कर लेते हैं कुंभलगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करते हैं। जैसे आपका महादेई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी टेंटेटिव है, यानी आगे बनने की संभावना है, वैसे कुंभलगढ़ जो है ये भी आगे बनने की संभावना है। क्या कहा गया है, केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन यानी ministry of environment, forest and climate change ने क्या कर दिया है, कुंभलगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य को टाइगर रिजर्व घोषित करने के लिए एनटीसीए को क्या कर दी है, सैद्धांतिक मंजूरी दे दी गई है। इससे क्या है, कुंभलगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपका चर्चा में आ गया है। यदि हम बात करें थोड़ी सी इसकी, तो ये आपको कहाँ देखने को मिलेगा, यहाँ पर देखने को मिलेगा कुंभलगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। यहीं पे आपको क्या देखने को मिलेगा, तो आपको अरावली रेंजेस देखने को मिलेंगे। और इस जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है यहाँ से कौन सी नदी बहती है, तो बनास नदी होकर गुजरती है। तो इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, नदियों को बिल्कुल नहीं भूलना है। जो आपका आपने देखा था यहाँ पे धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व देखा था, इसके पास से आपको चंबल नदी निकलती हुई दिखाई देगी। बनास जो है वो चंबल की ही सहायक नदी है और वो किससे होकर गुजरती है, तो कुंभलगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से होकर गुजरती है। और कौन सी रेंज यहाँ पे देखने को मिलेगी, तो आपको अरावली रेंज का विस्तार आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके अलावा कौन कौन से टाइगर रिजर्व इसकी बात हम कर चुके हैं, कितने टाइगर रिजर्व है, तो पाँच टाइगर रिजर्व है। पहले कितने थे, चार थे, अभी एक जुड़ गया है जिसका नाम क्या है, धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व है। तो इतनी बातें आपको ध्यान रखनी है। अब चलते हैं किसकी तरफ, कुंभलगढ़ की तरफ चलते हैं। जैसे कि मैंने बताया आपको यहाँ पे अरावली पर्वत श्रृंखला का विस्तार देखने को मिलेगा। आपको किन जिलों में इसका विस्तार देखने को मिलेगा, तो आपको राजसमंद, आपको उदयपुर और पाली जिलों में इसका विस्तार देखने को मिलेगा। वन्यजीव अभ्यारण्य कब घोषित किया गया था, तो 1971 में इसे क्या घोषित किया गया था, वन्यजीव अभ्यारण्य घोषित किया गया था। बनास नदी इससे होकर गुजरती है, इसकी बात हो चुकी है। वनस्पति की बात करें तो आपको ढोक, सलार और खैर देखने को मिलेगा। जीव जंतु की बात करें तो आपको चार सिंग वाले मृग देखने को मिलेंगे, सांभर देखने को मिलेगा, जंगली सुअर देखने को मिलेगा, नील गाय, तेंदुआ और कैराकल आपको यहाँ पे वन्य जीव देखने को मिलते हैं। आगे चलते हैं और बात करते हैं अगले टाइगर रिजर्व की। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये न्यूज़ में रहे या ना रहे इसके बारे में आपको अच्छे से पढ़ना है। क्यों पढ़ना है, क्योंकि जब शुरुआत की गई थी प्रोजेक्ट टाइगर की, तो शुरुआत जो की गई थी वो इसी से की गई थी, जो आपका कॉर्बेट नेशनल पार्क है उसी से इसकी शुरुआत की गई थी। क्यों न्यूज़ में है, क्योंकि कॉर्बेट टाइगर रिजर्व की धारण क्षमता क्या हो गई है, अब पार हो चुकी है। अब क्या हो रहा है, टाइगर वहां से निकलकर कहाँ जा रहे हैं, तो पहाड़ी क्षेत्र की ओर पलायन कर रहे हैं। इसलिए जो ये टाइगर रिजर्व है वो न्यूज़ में आ गया है। थोड़ी सी बात कर लेते हैं क्योंकि इसके बफर जोन में आपको अमानगढ़ टाइगर रिजर्व देखने को मिलेगा और कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो भी है वो इसके बफर जोन में आते हैं। तो कौन कौन से आते हैं वो समझ लेते हैं। उत्तराखंड के नैनीताल, पौड़ी और अल्मोड़ा जिले में आपको देखने को मिलता है। इसकी एक छोटी से छोटी इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये वाला जो कॉर्बेट जो आपका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है या कॉर्बेट आपका टाइगर रिजर्व है, इसे बिल्कुल भी छोड़कर नहीं जाना है।
आपका भारत का सबसे पहला राष्ट्रीय पार्क है। स्थापना वर्ष कब किया गया था? तो 1936 में किया गया था और उसका नाम उस वक्त क्या था? तो हेली नेशनल पार्क था। बाद में बदलकर क्या कर दिया गया है? तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कर दिया गया है। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत किससे हुई थी? तो Jim Jim Corbett national park से हुई थी। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। कौन कौन सी नदियाँ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी? तो आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ से आपको रामगंगा नदी देखने को मिलेगी, आपको यहाँ पे पलायन नदी आपको देखने को मिलेगी, सोना नदी आपको देखने को मिलेगी और साथ में आपको यहाँ पे मंडल नदी देखने को मिलेगी। तो चार नदियाँ आपको देखने को मिलेगी। कौन कौन सी नदियाँ देखने को मिलेगी? तो सबसे पहला हो जाता है रामगंगा, दूसरा हो जाता है मंडल, तीसरा हो जाता है पलायन और चौथा हो जाता है सोना नदी आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दो की बात की, अमानगढ़ टाइगर रिजर्व जो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है उसी के बफर जोन में अवस्थित है। वहीं पे एक और जो आपको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो भी इसके बफर जोन में दिखाई देगा। कौन सा है? तो सोना नदी वन्य जीव अभ्यारण्य जो है इसके बफर क्षेत्र का हिस्सा है। बफर क्षेत्र का हिस्सा कहने का मतलब ये है, हमने अभी बात की है कोर जोन क्या होता है, बफर जोन क्या होता है। कोर जोन में बिल्कुल भी मानव का हस्तक्षेप नहीं होता है। बफर जोन में क्या होता है, थोड़े अमाउंट में मानवीय हस्तक्षेप को अलाउड किया जाता है। वही ट्रांजिशन जोन में देखिए, बफर जोन में भी टूरिज्म अलाउड है, ये बातें ध्यान रखनी है, और ट्रांजिशन जोन में भी टूरिज्म अलाउड है। ऐसे क्वेश्चन आपके स्टेट पीसीएस में पूछे जा सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल नहीं छोड़नी है। अब देख लेते हैं कि इसके अलावा कौन-कौन से टाइगर रिजर्व है। तो तो उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट के अलावा क्या है, राजाजी जो है टाइगर रिजर्व है, जिसे कब घोषित किया गया था? तो 2015 में घोषित किया गया था। इंपॉर्टेंट ये है कि इन दोनों का नाम हम ध्यान रखें क्योंकि ये 2023 में घोषित किए गए हैं। कौन से हैं? एक तो धौलपुर करौली है जो कहाँ अवस्थित है? तो राजस्थान में है, और राजस्थान का ये पांचवा टाइगर रिजर्व है। वहीं हमने बात की है वीरांगना दुर्गावती की। वीरांगना दुर्गावती जो है वो एमपी का सातवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। ये भी कब घोषित किया गया है? 2023 में घोषित किया गया है। इसके अलावा भी कितने कितने टाइगर रिजर्व थे? पहले से छः थे, एक और जुड़ गया तो अब कितने हैं? सात हैं। इसके अलावा हमने किसकी बात की? तो हमने बात की उत्तराखंड की बात कर ली है। गोवा में एक भी टाइगर रिजर्व नहीं है। यदि महादेई टाइगर रिजर्व घोषित किया जाता है तो ये पहला टाइगर रिजर्व होगा यहाँ पे। तो इतनी बातें हमने कर ली है इस सेक्शन में। आगे चलते हैं और किसकी बात कर रहे थे हम? जिम कॉर्बेट की बात कर रहे थे, तो थोड़ी सी हम यहाँ की जैव विविधता भी देख लेते हैं। पादप की बात करें तो आपको साल, शीशम, हल्दू, पीपल, रोहिणी और आम आदि प्रमुख रूप से दिखाई देंगे। वहीं जीव जंतु की बात करें तो आपको जंगली हाथी, टाइगर, तेंदुए, जंगली बिल्ली, यदि टाइगर रिजर्व की बात करें तो टाइगर तो होंगे ही, सब में मानना है। इसके अलावा कौन कौन से हैं वो समझ लेंगे।
चीतल, होंग जो हिरण आपको देखने को मिलेंगे, बार्किंग हिरण देखने को मिलेंगे। तो ये सारे जीव जंतु की प्रजातियां आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। वहीं पक्षी की बात करें तो पक्षी आपको यहाँ पे निवासी भी देखने को मिलेंगे और प्रवासी भी देखने को मिलेंगे। कहने का मतलब क्या है कि जो वहाँ पे स्थानिक तौर पे रहते हैं वो भी पक्षियाँ आपको देखने को मिलेंगे और वहीं आपको जो बाहर से आती है, विशेष ऋतु में आती है, वो भी आपको देखने को मिलेगी। तो आपको यहाँ पर 500 से अधिक प्रजाति पक्षियों की देखने को मिलती है। तो हमने किसकी बात की है? हमने जिम कॉर्बेट की बात की है। अब आपको एक प्रश्न के साथ छोड़ जाते हैं, जैसा हमारी सीरीज़ की परंपरा है। इसका जवाब आपको कहाँ देना है? कमेंट बॉक्स पर देना है। बिल्कुल टाइगर रिजर्व, प्रोटेक्टेड एरिया जैसी चीज़ें बिल्कुल नहीं छोड़िए। कोशिश करेंगे हम कि आपके सहयोग के लिए हम लगे रहें, ताकि आपके छोटे-छोटे कंसेप्ट और छोटे-छोटे इन्फॉर्मेशन जो 2023 से संबंधित है, जो आपके 24 के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, बिल्कुल नहीं छूटना। इसका जवाब आपको कहाँ देना है तो कमेंट बॉक्स पर देना है। प्रश्न आपसे क्या कह रहा है वो देख लेते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन ये कह रहा है अमानगढ़ टाइगर रिजर्व उत्तराखंड में स्थित है, यह आपसे पूछा जा रहा है। दूसरे की बात करते हैं, पहले यह जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान का हिस्सा था, यह आपसे पूछा जा रहा है। आगे चले कथन तीन की बात करें तो उत्तर प्रदेश में कुल चार टाइगर रिजर्व है, ये पूछा जा रहा है। पूछा क्या जा रहा है आपसे, कितने कथन सत्य है, केवल एक, केवल दो, सभी कथन सत्य है या कोई कथन सत्य नहीं है, ये आपसे पूछा जा रहा है। आपको क्या करना है, जो कथन सही है बिल्कुल बढ़िया, जो कथन गलत है क्यों गलत है वो आपको बताना है। जब भी आप प्रश्न का जवाब देते हैं तो इस बात की संतुष्टि हो जाती है कि आपको पढ़ाया हुआ समझ में आया। अगर ये नहीं मिलता है तो आप गूगल सर्च कीजिए, क्योंकि आप जब गूगल सर्च करेंगे तो आपको चीज़ें क्या रहेंगी, ध्यान रहेंगी। तो आज के लिए इतना ही। ये हमारा टाइगर रिजर्व का पार्ट वन था। पार्ट टू में हम बचे हुए जो न्यूज़ में टाइगर रिजर्व है उसकी बात कर लेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। हमसे जुड़े रहिए, हमें दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।